दोस्तों नमस्कार, मेरा नाम संजय मग्गू है और मौजूद है Desh Rojana के डिजिटल मीडिया मंच पर। आपके साथ लाइव मौजूद हूं और चर्चा में हूं हरियाणा विधानसभा चुनाव को लेकर। इस समय पूरे हरियाणा के अंदर आप कहीं चले जाएं, भले ही महीना सावन का है, भले ही 15 अगस्त आने वाला है, इसके साथ साथ तमाम त्यौहार, पर्व, रक्षाबंधन, जन्माष्टमी आने वाले हैं, लेकिन चर्चा है तो सिर्फ राजनीति की। हरियाणा के अंदर आप कहीं चले जाएं, किसी नुक्कड़ पर, किसी गली में, किसी चाय की दुकान पर, किसी चौपाल पर, हुक्के के गुड़गुड़ाहट पर, आपको जहां भी सुनाई देगा चुनाव सुनाई देगा। यहाँ ये आ रहा है, यहाँ वो जा रहा है, ये लड़ सकता है, इसको लड़ाया जा सकता है, इसको बिठाया जा सकता है, इसको टिकट मिल सकता है, इसको टिकट कट सकता है। यानी कि चौपाल से लेकर के और गांव की सरहद तक आप कहीं चले जाएं, चर्चा आपको यही मिलेगी। दोस्तों, राजनीति के अंदर पाल, खाप, गोत्र, धर्म, जाति, बिरादरी, समाज, क्षेत्र, इलाका, इन सब का बहुत महत्व रहता है। भले ही तमाम राजनीतिक दल कहते हों कि वे क्षेत्रवाद की बात नहीं करते, वे भाई भतीजावाद की बात नहीं करते, वे जाति पाति की बात नहीं करते, वे पाल गोत्र की बात नहीं करते, लेकिन आप मान करके चलें कि चुनाव के अंदर सबसे बड़ा फैक्टर ये रहता है, चाहे वो जो चुनाव होता है गांव की panchayat के मेंबर का हो या फिर देश की panchayat के मेंबर का हो। अब बात हरियाणा विधानसभा की है और हरियाणा विधानसभा चुनाव के लिए इस समय पूरी तैयारियां हैं। और मैं आपके साथ जो मैंने आपसे बात शुरू की कि चुनाव के अंदर खाप, पाल, गोत्र, जाति, धर्म ये सब चलता है, इसी एक मुद्दे को लेकर आपके साथ में हूं और मुद्दे में हूं मैं Palwal Vidhan Sabha को लेकर। दक्षिण हरियाणा की एक ऐतिहासिक विधानसभा सीट, एक ऐसी विधानसभा सीट जिसका धार्मिक, आध्यात्मिक, राजनीतिक, पौराणिक हर जगह महत्व है। अगर उसकी धार्मिक बात करें तो यहाँ पर कहा जाता है कि जब पांडव वनवास पर थे और अज्ञातवास का कुछ समय उन्होंने palwal बिताया। अगर राजनीतिक महत्व की बात करूं तो फिर palwal गवाह बना राष्ट्रपिता महात्मा गांधी की, बापू की पहली राजनीतिक गिरफ्तारी का। अगर मैं इसकी आध्यात्मिक बात करूं तो फिर palwal को पल्लव से जोड़ करके देखा जाता है, यानी कि तालाबों का शहर। मतलब palwal की ऐतिहासिकता को आप कहीं दरकिनार नहीं कर सकते। और अब मैं आता हूं आपके साथ पॉलिटिकल सिनेरियो पर, राजनीतिक परिदृश्य पर कि palwal का सिनेरियो कब कब कैसे बदलता रहा। जो पुराने लोग हैं उनको तो पता होगा, लेकिन जो आज की नई पीढ़ी है और ख़ासकर जो युवा वोटर हैं, मैं उनसे बात करता चलूं कि 2007 के परिसीमन के बाद palwal का राजनीतिक परिदृश्य एक बार फिर बदला। 2007 से पहले जो चला करता था palwal किसी समय रिजर्व हुआ करता था और उसके बाद जनरल सीट जब हुई और जनरल सीट बनने के बाद यहाँ पर बाबू मूलचंद मंगला, रूपलाल मेहता, चौधरी कल्याण सिंह, सुभाष कत्याल, ये तमाम बड़े नाम यहाँ से रहे जो चुनाव लड़कर चुनाव जीतते रहे। करण सिंह दलाल के नाम पर यहाँ का एक रिकॉर्ड रहा कि लगातार चार बार विधायक बनने का।
उन्नीस सौ इक्यानवे, उन्नीस सौ छियानवे, दो हज़ार और 2005 ये चार बार करण सिंह दलाल palwal से लगातार विधायक बने। तो ये सब बातें राजनीतिक दौर में गिनी जाती हैं। और जो मैं आपसे कह रहा हूँ कि पाल गोत्र और उसके साथ मैंने आपसे कहा कि कैसे कैसे राजनीतिक परिदृश्य चेंज हुआ palwal का। अगर मैं 2009 के चुनाव की बात करूं, जो पहला चुनाव हुआ परिसीमन के होने के बाद में, डिलिमिटेशन के बाद जो पहला चुनाव हुआ और उस चुनाव में बदला हुआ क्या था। अगर palwal के अंदर आप देखें तो जो 2009 से पहले के चुनाव थे, 2005 तक, 2000 तक जो भी चुनाव हुए, उसके अंदर एक तरफ आते थे तो तेवतिया पाल आती थी, अलावलपुर, सदरपुर, बडराम, खजूर का ये गांव palwal के अंदर हुआ करते थे। अगर यहाँ चलते थे तो फिर भुडेर पाल palwal के अंदर होती थी, प्रथला तक palwal में होते थे, दुधौला, प्रथला, सिकंदरपुर, भुरजा, आमरू, ये तमाम गांव Palwal Vidhan Sabha में हुआ करते थे। ये सभी गांव भुडेर पाल के थे। मतलब आप चलें तो palwal का परिदृश्य कुछ ऐसा था। इधर चलें तो बामनी खेड़ा palwal में ब्राह्मणों का बड़ा गांव हुआ करता था और यहाँ चले तो फिर बघौला हुआ करता था। यानी कि मथुरा की साइड जाएंगे तो बामनी खेड़ा और दिल्ली की तरफ चलेंगे तो दूधौला, बघौला गांव, बड़े गांव, ब्राह्मणों के बड़े गांव, ये Palwal Vidhan Sabha में थे। राजपूतों के बड़े गांव थे, फिरोजपुर, अगवानपुर, ये palwal के अंदर हुआ करते थे। लेकिन जब राजनीतिक परिदृश्य डिलिमिटेशन के बाद चेंज हुआ तो उसमें कुछ ऐसा आया कि palwal के अंदर से तेवतिया पाल के गांव हट गए, वो प्रथला विधानसभा में जुड़ गए जाकर के। यानी कि प्रथला विधानसभा के अंदर जो गांव जुड़े वो प्रथला, दूधौला, फिरोजपुर, बघौला, ये तमाम गांव, लगभग बत्तीस गांव Palwal Vidhan Sabha क्षेत्र के जाकर के प्रथला विधानसभा में जुड़े। अगर इधर आ जाते हैं तो फिर अहरवा जैसे बड़े गांव वो चले गए, दुर्गापुर जैसे गांव ये चले गए हथीन विधानसभा के अंदर। अगर आप आगे चलते हैं तो फिर बामनी खेड़ा चला गया हथीन विधानसभा में और दीघोट जैसे बड़े गांव जुड़ गए जाकर के होडल विधानसभा के अंदर। और palwal में जो जुड़ा वो जुड़ा बैसलात का इलाका। palwal के अंदर जुड़ा तो फिर आप चलें तो घोड़ी, जान, चांट, मीसा, सिहौल, पेलक ये गांव Palwal Vidhan Sabha में आ गए। और फिर बैसलात के बड़े गांव आ गए, कुसक, बड़ौली, अच्छेजा, ये तमाम बड़े गांव जो बैसलात के गुजर गोत्र के जो हैं, गुजर पाल के, और गुजरों के अंदर भी बैसलात के। हालांकि वहाँ किसी भी आप गांव में चले जाएं, जब पाल की बात आती है तो उसके अंदर होते तो सभी जाति के लोग हैं, लेकिन उसको जो बड़ा वहाँ का मेजोरिटी हुआ करता है कास्ट समीकरण, उससे जोड़ लिया जाता है। और इस लिहाज से देखें तो बैसलात के गांवों को Palwal Vidhan Sabha में आने के बाद में यहाँ का राजनीतिक परिदृश्य चेंज हुआ। उन्नीस सौ सत्तासी में यहाँ से सुभाष कत्याल विधायक बने थे।
सत्तासी के बाद में उन्नीस सौ इक्यानवे में करण सिंह दलाल और सुभाष कत्याल का मुकाबला हुआ। इनके बीच में थे नित्यानंद शर्मा कांग्रेस से, करण सिंह दलाल आ गए थे हरियाणा विकास पार्टी से। और वही सिनेरियो था, करण सिंह दलाल चुनाव जीत गए और नित्यानंद शर्मा कांग्रेस और सुभाष कत्याल वो ओम प्रकाश चौटाला ताऊ देवीलाल की पार्टी से थे, वो चुनाव हार गए। उन्नीस सौ छियानवे का चुनाव आया, करण सिंह दलाल फिर से हरियाणा विकास पार्टी के कैंडिडेट थे चौधरी बंसीलाल की पार्टी से, दूसरा चुनाव था उनका वो। और यहाँ कांग्रेस ने पंडित योगेश शर्मा, योगेश गौड़ को टिकट दे दिया। चौधरी देवीलाल की पार्टी से, जो उस समय समता पार्टी हो गई थी, वहाँ से देवेंद्र चौहान आ गए। सुभाष कत्याल निर्दलीय चुनाव मैदान में थे और फिर सुभाष चौधरी बहुजन समाज पार्टी से आ गए। सुभाष चौधरी भड़ाना गोत्र से हैं, लेकिन उनका बैंसलात के गांवों में अच्छा असर रहा, गुजर गांवों के अंदर। दो हज़ार उन्नीस सौ छियानवे के चुनाव की बात मैं आपसे कर रहा हूं और उस चुनाव के अंदर करण सिंह दलाल बड़े अंतर से फिर चुनाव जीते। 2000 का चुनाव आ गया, हरियाणा के अंदर लहर थी चौधरी ओम प्रकाश चौटाला की, उनका अलायंस था भारतीय जनता पार्टी से। उस अलायंस के कैंडिडेट थे फिर से देवेंद्र चौहान और कांग्रेस के कैंडिडेट, कांग्रेस नहीं उस समय करण सिंह दलाल को जो टिकट मिला वो रिपब्लिकन पार्टी ऑफ इंडिया का मिला, आरपीआई का। तब तक हरियाणा विकास पार्टी से करण सिंह दलाल की खटपट हो चुकी थी। वो चौधरी बंसीलाल की सरकार जो गिरवाने वाले लोग थे उनके अंदर उनका नाम शुमार हुआ और करण सिंह दलाल ये तीसरा चुनाव फिर जीत गए 2000 का, रिपब्लिकन पार्टी ऑफ इंडिया के टिकट पर। अटल बिहारी वाजपेयी से लेकर दारा सिंह तक तमाम नेता आए, लेकिन करण सिंह दलाल को पटखनी नहीं दे पाए। उस समय गाना चला था बहुत ज़्यादा, ओम प्रकाश चौटाला मुख्यमंत्री थे उस समय पर, और एक गाना बनाया था यहाँ के लोक गायकों ने करण सिंह दलाल को लेकर के कि palwal की जनता का तुझसे केवल एक सवाल है, तेरी आंखों में क्यों चुभता अपना करण दलाल है। और इसमें बताऊं तो इस गाने के दम पर करण सिंह दलाल विधायक बन गए। इस गीत के दम पर बड़े इस बहुत चर्चा में रहा था ये गीत। ये अगला चुनाव चलते हैं 2005 का, क्योंकि मैं आपके साथ पा, पाल और गोत्र वाली बात पे हूँ, उसको बताऊंगा आपको पूरे सही तरह से कि आखिर मैंने कैसे उसको जोड़ा। और 2005 का जो विधानसभा चुनाव दोस्तों हुआ उसके अंदर करण सिंह दलाल अब कांग्रेस के टिकट पर कैंडिडेट थे। हरियाणा के अंदर कांग्रेस की लहर थी और इंडियन नेशनल लोकदल से सुभाष कत्याल कैंडिडेट हुए। करण सिंह दलाल फिर चुनाव जीत गए चौथी बार। उसके बाद में डिलिमिटेशन हुआ 2007 के अंदर और 2009 का जो चुनाव पहला हुआ विधानसभा का चुनाव, उसके अंदर जो मैंने आपको बताया गुजर बाहुल्य और बैसलात के एरिया से जिनको जाना जाता है, लगभग दो दर्जन गांव बताए जाते हैं उनके अंदर, वो गांव Palwal Vidhan Sabha में जुड़े और यहाँ से बदलाव शुरू हो गया।
2009 का चुनाव वही सुभाष चौधरी तो जो बहुजन समाज पार्टी के टिकट पर लड़कर के चुनाव हारे थे दो बार, सत्रह अठारह बीस हज़ार वोट तक ले पाए थे। 2009 के चुनाव में इंडियन नेशनल लोकदल के टिकट पर, जबकि सरकार हरियाणा में कांग्रेस की बनी, लेकिन करण सिंह दलाल चुनाव हार गए और माना यह गया कि बैसलात का एरिया जुड़ने के बाद सुभाष चौधरी को ताकत मिल गई। 2009 के चुनाव में सुभाष चौधरी कैंडिडेट इनेलो के हुए और उनके मुकाबले जो कैंडिडेट करण सिंह दलाल हुए कांग्रेस से, और इनके बीच में भारतीय जनता पार्टी से अनंगपाल बैंसला, बड़ौली से उनका निकास था लेकिन रिहाइश palwal नहीं थी और उस समय भारतीय जनता पार्टी का हरियाणा में कोई वजूद नहीं था। लेकिन अनंगपाल बैंसला को भी चार पाँच हज़ार वोट मिल गए और इधर सुभाष चौधरी चुनाव जीत गए क्योंकि बैसलात ने और सुभाष चौधरी को समर्थन कर दिया। इधर palwal शहर के अंदर भी सुभाष चौधरी को काफ़ी समर्थन मिल चुका था और करण सिंह दलाल के लिए समस्या ये हुई कि उनके समर्थक गांव यहाँ से कट गए। 2014 का चुनाव आ गया। 2014 के चुनाव के अंदर कोई गुजर कैंडिडेट मैदान में नहीं था और 2014 के चुनाव को लेकर दोस्तों कई दिलचस्प बातें चली जो राजनीति में रुचि रखते हैं। मैं ज़्यादा बात उसमें नहीं बताऊंगा क्योंकि खटास भी हो जाती है कई लोगों को, लेकिन उस चुनाव के अंदर खासकर बैसलात को लेकर के कई प्रकार की बातें चली। 2014 के चुनाव में कोई गुजर कैंडिडेट नहीं था, क्षमा करें, 2014 के चुनाव में सुभाष चौधरी कैंडिडेट थे, वो भी गुजर समाज से इस बार दोबारा थे और इंडियन नेशनल लोकदल से थे। लेकिन 2014 का वो दौर था जब पूरे हरियाणा के अंदर हवा बन चुकी थी भारतीय जनता पार्टी की। भारतीय जनता पार्टी से टिकट मिला इस चुनाव में भी दीपक मंगला को। पहली बार विधानसभा का टिकट लेकर दीपक मंगला मैदान में आए। सामने करण सिंह दलाल कांग्रेस से थे और बीच में वहाँ पर सुभाष चौधरी आ गए और चुनाव में सुभाष कत्याल भी मैदान में थे। खैर बात मैं बैसलात की जोड़ रहा हूँ इसलिए वहीं लेकर के आ रहा हूँ आपको। बैसलात ने सुभाष चौधरी को अब की बार वो समर्थन नहीं दिया क्योंकि वो एरिया जो जुड़ रहा था कुछ भारतीय जनता पार्टी से, कुछ कांग्रेस से जुड़ रहा था, लेकिन इसके बावजूद भी सुभाष चौधरी सबसे ज़्यादा वोट लेने में कामयाब हो गए। एक तरफा वोटिंग तो नहीं हुई उनके लिए, लेकिन वोट लेने में कामयाब हुए और असर उसका ये हुआ कि इस चुनाव में करण सिंह दलाल जीत गए और जो उम्मीद थी कि bjp के पक्ष में जाएगा वो bjp के पक्ष में नहीं गया और दीपक मंगला चुनाव हार गए। लगभग पाँच साढ़े पाँच हज़ार वोट से, छः हज़ार से कम कम वोट का उनका मार्जिन था। फिर चुनाव आया 2019 का। 2019 के चुनाव में पहली बार कोई भी गुजर कैंडिडेट मैदान में नहीं था और इस चुनाव के अंदर, इस चुनाव में ना गुजर कैंडिडेट था ना पंजाबी कैंडिडेट था और सीधा मुकाबला था आमने सामने का करण सिंह दलाल और उनके सामने थे दीपक मंगला भारतीय जनता पार्टी से।
और ये चुनाव ऐसा चुनाव था कि जो करण सिंह दलाल के पॉलिटिकल करियर में उनको हमेशा याद रहेगा। हार तो उनकी 2009 में भी हो गई थी, लेकिन जो 2019 का चुनाव हुआ लगभग उनतीस तीस हज़ार वोटों से चुनाव जीत गए दीपक मंगला और माना यह गया कि एक तरफा समर्थन बैंसलात से मिल गया दीपक मंगला को। मैं इस लिहाज से आपसे कह रहा हूं कि मायने रखता है। मैंने इसी लिहाज से आपसे कहा था कि चुनाव के अंदर जाति, धर्म, पाल, गोत्र ये सब मायने रखते हैं। और जो पॉलिटिकल सिनेरियो चेंज हुआ, राजनीतिक परिदृश्य मैंने आपको बताया 2009, 2014 और 2019। अब तैयारी 2024 की है। 2024 के चुनाव के लिए जो नाम चल रहे हैं, कांग्रेस से आज भी नाम चल रहा है करण सिंह दलाल का, और लगभग माना जाता है कि करण सिंह दलाल की टिकट खतरा कोई होगा नहीं। भारतीय जनता पार्टी से यहाँ पर आज भी जो नाम प्राथमिकता में लिया जा रहा है वो दीपक मंगला का है, लेकिन जब दीपक मंगला का नाम आता है तो बैंसलात के अंदर गुस्सा आ जाता है। हालांकि कैंडिडेट और भी बहुत सारे हैं जो टिकट bjp से चाह रहे हैं। राजीव कत्याल टिकट चाहते हैं, इसके अंदर गौरव गौतम चाहते हैं, वीरपाल दीक्षित चाहते हैं, लेकिन एक पक्ष वो वाला है जो ये चाहता है कि अब की बार किसी बैंसलात के नेता को टिकट मिले। और राजनीतिक चर्चाएं हवाएं कह रही हैं कि वहां से ये फैसला है कि गुर्जर समाज का एक कैंडिडेट चुनाव मैदान में होगा। उस सब को अगर देखा जाए तो फिर राजनीतिक परिदृश्य कैसा बनेगा, पॉलिटिकल सिनेरियो क्या बनेगा? क्या गुर्जर कैंडिडेट अगर खासकर कोई बैंसलात से समर्थन लेकर के खड़ा होता है, आजकल पंचायतों के दौर भी चलेंगे, जब जब चुनाव चलेगा बड़ी छोटी पंचायतें भी होंगी और चल भी रही हैं। पिछले दिनों एक panchayat हुई भी थी, उसने वहाँ के बड़ौली के भाजपा नेता है सतवीर पटेल, उनको समर्थन दे दिया था। अब भी बात वहाँ चल रही है कि उनके समर्थन में वो कहते हैं कि मुझे समर्थन ज़्यादा है क्योंकि मैं अकेला हूँ जो बैंसलात से हूँ। इसके अलावा यहाँ पर जो और भी तमाम गुर्जर नेता हैं, सुभाष चौधरी की चर्चा है, पवन भड़ाना की चर्चा है, ये तमाम नेता हैं, इनकी भी चर्चाएं हैं। और लें तो फिर और भी कुछ नाम चर्चाओं में है, खरीद फैसला है, उन्होंने भी ज्वाइन कर लिया था पिछले दिनों आज़ाद समाज पार्टी चंद्रशेखर वाली। लेकिन चुनाव में कितना दम आएगा, टिकट मिलेगा, क्या होगा, ये ज़रूर है कि अगर बैंसलात से ये घोषणा चल रही है कि कोई हमारा कैंडिडेट चाहिए हमें, तो फिर वो कहाँ से होगा? क्या दीपक मंगला की कटिंग होगी? दीपक मंगला को टिकट कट सकता है। इस सूरत में नहीं होता तो क्या फिर कोई और चेहरा हो सकता है? और क्या फिर बैंसलात से कोई उनका कैंडिडेट चुनाव मैदान में आ सकता है किसी और छोटी पार्टी से या इंडिपेंडेंट होकर के? इस सब पर नज़र रहेगी और इससे तय होगा कि राजनीतिक परिदृश्य बनेगा क्या, जो मैंने आपको बताया। वैसे जो हमारे palwal के सुधी दर्शक हैं, खासकर palwal और फरीदाबाद ज़िले के, वो हमें ज़रूर बता सकते हैं कि palwal का पॉलिटिकल सिनेरियो कैसा रहेगा। इसी प्रकार के वीडियोज़ अपडेट्स के लिए आपके साथ मैं लगातार आता रहूँगा। आप हमारे साथ जुड़े रहें, देखते रहें Desh Rojana. नमस्कार, धन्यवाद।